ओम बृहस्पति नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको गुरु पुष्य योग के बारे में जानकारी दूँगा। यह योग बहुत बड़ा योग माना जाता है और इस दिन किए गए उपाय का विशेष लाभ होता है। देवगुरु बृहस्पति यानी भगवान विष्णु की कृपा जिसके ऊपर हो जाए, वह इंसान हर प्रकार के कार्यों में सफलता हासिल कर लेता है। गुरुवार के दिन पुष्य नक्षत्र पड़े तो गुरु पुष्य योग होता है, यानी यह योग महायोग कहा जाता है। इस दिन आपको क्या करना है? सर्वप्रथम सुबह स्नान करते समय एक चुटकी हल्दी, एक चुटकी हल्दी, एक चुटकी हल्दी जल में मिला करके आपको स्नान करना है। गुरु पुष्य योग है, बहुत बड़ा योग है। उसके बाद अच्छा स्नान करते समय ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम से गुरु नमः इस मंत्र का आपको जाप करना है। उसके बाद आपको भगवान विष्णु के सामने संकल्प करना है कि प्रभु, आज मैं बृहस्पतिवार का पूजन कर रहा हूँ, कथा का आप श्रवण कर रहा हूँ, कथा सुना रहा हूँ, और आज के दिन अगर आप व्रत रखें तो व्रत रख सकते हैं, नहीं तो सादा पूजा कर लें। पीली मिठाई ला करके भगवान बृहस्पति देव को भोग लगाना है, पीली मिठाई। इससे आपकी चार कार्य सिद्ध होंगे, पुत्र प्राप्ति, धन प्राप्ति धन प्राप्ति कि मैं मतलब होता है कि आप चाहे नौकरी कर रहे हैं, चाहे बिजनेस कर रहे हैं, किसी भी प्रकार से आपकी अर्निंग हो रही है, वो अर्निंग बढ़ेगी। साथ ही जिनकी शादी में अड़चन आ रही है उनकी शीघ्र शादी हो जाएगी और गृहस्थ जीवन में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी, सारी परेशानी दूर हो जाएगी। बृहस्पति भगवान आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। बच्चों के नाम से भी आप उपाय कर सकते हैं। तो पीली मिठाई का भोग लगा करके और वहीं बैठ करके बृहस्पतिवार की कथा का श्रवण करना है और पीली मिठाई आपको खा लेनी है। आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। इस दिन एक लोटे में आपको हल्दी डालनी है, उसमें चने की दाल डालनी है और हाथ में चने की दाल लेकर के जो कथा सुनेंगे वह ले जा कर के केले के वृक्ष पर चढ़ा देनी है। वहाँ एक धागा बाँध देना है, पीला धागा लेकर के आपको बाँध देना है और एक धागा भगवान विष्णु के हाथ में बाँध देना है। और जिनको पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही या नौकरी नहीं लग पा रही, वो भी एक धागा अपने हाथ में बाँध ले भगवान विष्णु के सामने रख करके ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम से नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करने के बाद एक धागा ले जाएं पीपल वृक्ष के नीचे, वहाँ गाय के घी का दीपक जला करके और एक धागा वहाँ पर आपको लपेट देना है। लोटा जो हल्दी का था जिसमें आपने जल में हल्दी डाली थी वह आप केले के वृक्ष पर चढ़ा देंगे और भगवान शिव का इस दिन आप अभिषेक करेंगे गाय के दूध से, उसमें शहद डाल करके, और धतूरे का फल भगवान शिव को समर्पित कर देंगे। दोस्तों, ये उपाय बेहद ही चमत्कारी और प्रभावशाली है। इन उपाय को करने से शीघ्र मनोकामना पूरी हो जाती है। बृहस्पतिवार के दिन जो भी उपाय करते हैं वह उपाय बहुत ही चमत्कारी होते हैं और अगर गुरु पुष्य योग हो और उस दिन आप उपाय करते हैं तो किस्मत बदलना अवश्य ही तय है। आपकी किस्मत जरूर बदलेगी और आपकी हर मनोरथ पूरे होंगे। दोस्तों, इस दिन आप गौ माता का पूजन भी करें।
आटे का पेड़ा बना लें, उसमें चने की दाल और गुड़ रखें, हल्दी का टीका लगाएँ, रोटी पर रख करके गौ माता को खिला दीजिए और गौ माता की परिक्रमा कर लीजिए, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। धन बढ़ेगा, सुख समृद्धि बढ़ेगी, जीवन में आ रही सारी समस्याएँ दूर हो जाएँगी। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये उपाय बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो आप बृहस्पतिवार की पूजा ज़रूर करें, बृहस्पतिवार का उपाय करें, आपकी प्रत्येक मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। ओम नमः शिवाय।